अदेशकाले यद्दानम् अपात्रेभ्यश्च दीयते। असत्कृतमवाज्ञातं तत्तामसमुदाहृतम्।
इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं आपको ये बात बता दूँ कि जन्म कुंडली में इष्ट या किसी भी व्यक्ति के जीवन में इष्ट तीन तरीके से देखे जाते हैं। एक, जो आपके कुल देवता होते हैं वो आपके इष्ट होते हैं। आप उनकी आराधना करके अपने मनवांछित गुण धर्मों का पालन करके उनकी भक्ति प्राप्त कर सकते हैं और अपने हिसाब से उनसे वर प्राप्त कर सकते हैं। ये पहली बात है जो आपके कुल देवता हैं। कहा तो शास्त्र में यह भी गया है कि जो प्रारंभिक देव हैं पंच महादेव, उनकी आराधना से भी ज्यादा कई बार आसानी से अपनी बात हम अपने कुल देवता तक पहुंचा सकते हैं और वो प्रसन्न भी जल्दी होते हैं। देवता और पितरों के आराधना से युक्त होने के कारण, युक्त हो जाने के कारण, युक्त हो जाने के बाद मनुष्य जाति अपने संपूर्ण सुखों का प्राप्त करने वाली हो जाती है। इस जहान में सिर्फ दो लोगों की पूजा हो जाए, देवता और पितर, तो सारे लोग तृप्त और सारी प्रकृति खुशहाल हो जाती है। तो कहने का अर्थ है कि पहले नंबर पे जो इष्ट पहचानने की बात आती है वो आती है कि आपके कुल देवता कौन हैं। अगर उनकी जानकारी है तो आप उनकी आराधना कर सकते हैं और उनकी पूजा नित्य प्रतिदिन की पूजा में उनके नाम से कम से कम दीपक और जल दान तो अवश्य कर सकते हैं। ये पहली बात है। दूसरे नंबर पे बात आती है कि आपके स्वप्न के माध्यम से आप अपने इष्ट को जान सकते हैं। जैसे आप सोते समय आपका जो अवचेतन मन है वो किस परमात्मा की तरफ आकृष्ट हो रहा है, आपका मन किसका स्वप्न ज्यादा देख रहा है, आपका अंतर्मन किसके प्रति झुका हुआ है, आपका जुड़ाव किसके तरफ हो रहा है, आप रेगुलर किसके स्वप्न देख रहे हैं, स्वप्न में किस देव और विग्रह का दर्शन हो रहा है, किससे आप अपनी बात आसानी से रखने की योग्यता रख रहे हैं, चाहे ऐसा भाव जागृत हो रहा है कि मेरी श्रद्धा इनके प्रति ज्यादा है, इससे भी इष्ट की आराधना होती है, इससे भी इष्ट को जांचा जाता है। ये दूसरी बात है कि आपका मन किसकी तरफ झुका हुआ है। क्लियर है? तीसरे नंबर पे बात जो ज्योतिष शास्त्र में वर्णित है उसमें बात आती है। तीसरे नंबर पे बात सामान्यतया पंचम भाव में जो राशि बनी है उस भाव के अधिपति को ishtdev करार दे दिया जाता है, पर वस्तुतः ऐसा सर्वमान्य नहीं है। कारण है कि अगर दो लोग सामने से आए और दोनों की कुंडली सिंह लग्न की बन जाए या दोनों की कुंडली धनु लग्न की बन जाए, तो दोनों की ही कुंडली में पंचमेश एक हो जाएंगे और इस स्थिति में दोनों के इष्टदेव एक ही बनेंगे, जबकि ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है कि दो सामान्य कुंडलियां, दो एक ही जन के कुंडली, दो जन के कुंडली में एक ही इष्टदेव बन जाए। ये प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग अलग होता है। सामान्यतया जैसे प्रश्न कुंडली प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग होती है। अब प्रश्न ये उठता है कि ज्योतिष के माध्यम से कैसे इष्टदेव को जाना जाए। इस पे जैमिनी ज्योतिष आपकी बड़ी सहायता करता है। जैमिनी ज्योतिष के सिद्धांत के अंतर्गत अगर जन्म कुंडली में सर्वाधिक अंशों के साथ जो ग्रह विद्यमान है, ध्यान से समझिए, मुझे देखिए, सर्वाधिक अंशों के साथ जो ग्रह विद्यमान है वो कौन सा ग्रह है। आपको सबसे पहले अपनी कुंडली में राहु और केतु को छोड़ करके जो ग्रह सर्वाधिक डिग्री के साथ बैठा है वो आपकी कुंडली का आत्मकारक ग्रह हुआ। क्लियर है? और वो आत्मकारक ग्रह आपके नवांश कुंडली में जहां बैठा है, जहां बैठा है उस भाव के ठीक पिछले भाव में जो राशि बनी हो उस भाव के अधिपति ही आपके इष्ट देव होते हैं। बात समझ में आ गई? मैंने क्या बात कही कि लग्न कुंडली में जो ग्रह सर्वाधिक अंशों के साथ डिग्री में विराजमान है, अंश कला में, कला में भी विकला में भी अगर वो विद्यमान है, तो नवांश कुंडली में वो जिस राशि में बैठा है उस राशि के ठीक पिछले भाव में जो अंक लिखा हो, जो राशि बनी हो, उस भाव में जो राशि बनी हो उसी भाव के अधिपति या उस भाव में बैठे ग्रह तो नहीं, पर उसी भाव के अधिपति उस आपकी कुंडली के इष्टदेव होते हैं। इष्टदेव की आराधना से आपको तत्काल ही वो परिणाम देखने और सुनने को मिल जाते हैं जो आपको सामान्यतया भटके हुए मन के द्वारा मिलता है। वैसे कहा जाता है आकाशात पतितम तोयम, बड़ा अच्छा श्लोक है, आकाशात पतितम तोयम यथा गच्छति सागरम। आकाश से गिरने वाले समुद्र में, ये आकाश से गिरने वाले जो जल हैं जिस तरीके से समुद्र में जाते हैं, उसी तरीके से सर्वदेव नमस्कारम, सभी देवताओं को जो किया गया नमस्कार है वो नारायण की शरण में जाता है, है ना। सभी देवताओं को किया गया नमस्कार भगवान नारायण के शरण में ही जाता है। इस वजह से आप चाहे अपने इष्ट की कितनी भी आराधना करें, चाहे किसी भी देवता की आप आराधना कर रहे हैं, वो ठीक उसी तरीके से भगवान नारायण की शरण में जाता है जैसे आकाश से गिरने वाला जल समुद्र में जाता है।
गीता जी के सत्रहवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। यहां से आप लोगों को इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा कि कई बार लोग मंदिरों में नहीं देते, ब्राह्मणों को नहीं देते, पुजारियों को नहीं देते, योग्य को नहीं देते और अयोग्य को दे देते हैं। तो जो दान या जो धन इस विचार से युक्त होकर के दिया जाता है कि नहीं ये धनवान है, मैं इसको दान नहीं दूंगा, नहीं ये इसके पास पहले से चीजें हैं, मैं इसको नहीं दूंगा, किसी योग्य को दूंगा जिसको इस धन की सच में आवश्यकता है, उस धन को और उस दान को तामसिक दान कहा जाता है। मतलब अवज्ञापूर्वक जैसा शास्त्रों में वर्णित है वैसा न करके अपनी मनमर्जी से अगर जो दान दिया जाएगा उसका कोई फल नहीं मिलता और उसे तामसिक दान के अंतर्गत रखा गया है। श्रेष्ठ व्यक्ति को, योग्य व्यक्ति को, योग्य पात्र को, योग्य स्थिति में और संपूर्णतया अध्ययन करने के बाद जिसको जो दान दिया जाए उसका ही फल श्रेष्ठ होता है। याद रखिएगा, याद रखिए, ब्राह्मण का अन्न किसी दूसरे को नहीं दिया जा सकता। कुपात्र का धन, कुपात्र का जो दान है वो पात्र प्राप्त करने वाले या पात्रता वाले व्यक्ति को ही दिया जाता है। गाय का अन्न गाय और कुकुर का अन्न कुकुर खाए, है ना। गाय का अन्न गाय खाए, कुकुर का अन्न कुकुर खाए। इस वजह से चूंकि जब आप देखते भी हैं तो ये बात हमेशा ही याद रखने वाली है कि जिसका जो पात्र है उसको वैसा ही दान दिया जाता है। ये बुद्धि लगाने वाले कि नहीं वो उसकी आवश्यकता किसी ऐसे व्यक्ति को है जो सच में उसका, आ, उसको आवश्यकता है, ये दान के ऊपर लागू नहीं होता। दान को पात्रता देख करके ही दिया जाता है। क्लियर है? ऐसा नहीं कि ब्राह्मण है उनके पास धन है तो उसे आप दान नहीं देंगे। अगर वो श्रेष्ठ हैं और अगर वो योग्य हैं तो निश्चित रूप से वही दान के सर्वोत्तम अधिकारी हैं। अगर जो दान है तो दान किसी योग्य व्यक्ति को देना है, तभी उसका सत्कर्म और तभी उसे उसका फल प्राप्त होते देखा जाता है। तब तक के लिए कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।